आ तो है हुआ आज अपन डिजिटल ओसन पर वर्डपेस की विब साइट को बनाना चिकेंगे और सिखेंगे अपन वीडियो में वरडपेस के वैशेट को डिश्टल ओसन में माइगरेट करेंगे जिपाइट करेंगे में याफ कि क्या Geschichte है किसी प्लेटफर्म किसी कप्रइब में जा पुस को माइगरेट कर सकते हैं डिश्टल ओसर या किसी और भी क्लाउड सर्विस अधिक है तो आज दीखेंगे वॉड्वेस में वड्वेस को डिश्टल उसन में कैसे बनाते हैं तो आप यदी फर्स टाइम रिजिस्टर कर रहे तो आपको साथ दिनों के लिए 200 डॉलार मिलेंगे आप इसमें खुद को सीख सकते हैं तो वीडियो की डिस्कप्शन में लिंक रहेगी तो वहां से आप खरीदेंगे मतलब अकाउंट बराएंगे फिरी में तो बस सिंपल से आपको कि दोसो रुपए का क्रिड़िबे ग और मुझा 25 फीर ऑटडार क्रिविस्ट्र कर जाएगा आपको 200 क्रिडे जाएंगा जिससे कि यूज कर सकते ट्राइए कर सकते हैं मेरे काम आ सकते ही पचीट ड ऊल़र तो फॉर्स्ट टैम पन्स करना होगा ताभ इसको साइग पकर सकते ह डिश्टलोशन फोर फ्री कम्प्लेट अगांट रजिस्ट्रेशन टुर्ट फोर यूश इस्टुडेट तो फ़स्ट टाइम पपन यह ट्राइब कर रहे हैं तो आपको बिलिंग करना पड़ेगा आपको बस अकाउंट ने कटेका आप पहले आप तो अपना केडिगरी से लिए क्या वेब साइट किसलिए प्लाइन कर रहे हैं तो वेब साइट के लिए और फिर रूल क्या रहेगा आप अनर है तो ठीक है फिर्लेंस और कंपनी होबीस और स्टुडेंट इसको सब्सक्राइब लीज़े और आपके इंकम तो मालीज़े जीरो सो पचाट डॉलर के बीच होगा अभी तो कुछ आई नहीं आप खुद वर्क कर रहे हैं तो ठीक है और सब्मिट कर दीजिए अब आगे आप यहां पर सब्सक्राइब कर लिजिए मैं और इध्यान रहे जो भी पेमेंट होगा आपको फर्स्ट टाइम जो पेमेंट अभी डिटक्ट होगा आपके बैंक प्राउंस ते वह आपिस रिटन कर दिया जाए जैसे आप लिकाए वह नौट दचार्ज और कार्ड यूमे भी प्राउंस नींद इस तरह के डैस्ट बॉट्ट उपने और तो आपको नए प्रेजिक बना लेना है क्लिक कर देना इस तरह से अब आपको सिफ वर्टपस वेबसाइट चाहिए डोमेंट नेम के साथ तो सबसे पहले आपको डोमेंट नेम खरीदना होगा खरीदने के ब और फिर यहां पर अभी आई नहीं पा रहा है कि आ गया WordPress को सेलेक्ट कर देना है इस तरह से सेलेक्ट हो गया अभी यहां पर आपको प्लैन सेलेक्ट करना है कि आप नई वेबसाइट है तो आपको रेग्लर मेंसेज क्लिक करके तो से सस्ता वाले प्लेंट लिजिए दिया आप अलड़ी कमाई कर रहे हैं और आपकी वेबसेट चल रहा है तो आप जित्त ज्यादा अच्छा पैक सेलेट करेंगे प्राइस के अनुसार उस्ती अच्छी वेबस नाम यहां पर लिख सकते हैं जो भी आपका नाम हो और फिर क्लिक करेंगे तो आपके वेबसाइट बनने ही में कुछ साहिं में लगेगा फिर आगे दिख लेते हैं यह पासवाट अपन सालेट कर लेते कुछ भी कि मैं कैप्टेम लिखते हूं सुनील कि एड़ेट कि वान तो थ्री पटेल कि ट्रियेट डवप्रेट अब ट्रोप्रेट बन जाएगा तब तक इसको कम्टिट होन देते हैं और अपन को डेम डूमेंड नेम कनेक्टर है तो ने ट्रों की चलते हैं कि डूमेंड पर क्लिक कर देना है और डूमेंड में जाने के वादा आपका जो भी डूमेंड नेम होगा उसको यहां पर लिकना जैसे मेरा डूमेंड नेम है यूज माइट टूस डॉट इंग और फिर एड डूमेंड में इस तरह से क्लिक कर देना है तब तक वहां पर इसको न्यू टैप में अपन उपन कर लेते हैं लिए प्रोजट को कि द्वाप्लेट तयार हुआ कि नहीं हुआ देख सकते हैं डॉप यहां पर सक्सेस्फिलिज तयार हो गया है अब इसका आप आड्रेस को कॉपी कर लेते हैं और फिजिन नेट्वर्क वाले सक्षिन रावस में जाके यहां पर एड्रेट करते हैं और यहां पर यहां पर यह तो सब्सक्राइब कर सकते हैं यह यहां पर अपना एप्लेट पेस्ट कर सकते हैं और फिक क्रियेट रिक्रिक कर दिना है कि अब वापी से सीनेम में चलना है और यहां पर होस्ट नैम पर डबलू डबलू और नीचे आप देख सकते निजाम बल में डबलू-डबलू क्यों लगा है ताकि कोई ब्रसेडफ की उपन हो तो इस तरह से उपन हो यहां पर वापी से आपड़ेट कर दीजे और क्रियेट पर क्लिक कर दीजिएु तो यहां पे subscribe कमप्लेट हो गया है और वापिससे अपने यृब रॉट पर चलते हैं और यहां चुक्त करें तो आपको क्लिक कर दीनայार। और फिर लॉंच ड्रॉट प्लेट पे अपने वाले प्रोसेस करने वालि machine के उस डूमेन निम को इंटर करना है जैसे यूज माई कि टूस डॉट इन इसका जो भी आईपी अड्रेस है यह अभी टू टू नाइन है लास्ट में लेकिन इसका इपी अड्रेस क्या है देख सकते हैं तो जब तक कि सभी के सभी आपके जैना आईपी अड्रेस दिखाने लग आप जो मैं बता रहा हूं लांच डॉप्रेट वाली कंसोल के प्रोसेस को ट्राइ कीजेगा मतलब की तीन चार घंटे बाद अभी इसको ट्राइ कीजेगा ताकि आपके यहां पे जो डब्लू डब्लू डॉट और नॉन डब्लू डब्लू डॉट एस्टी टीप का सर्टि ठीक है तो चलिए देख लेते हैं यहां पर डॉमेंट डिखते हैं यूज माई टूल्स डॉट यहां पर क्लिक किये अब यहां पर अपना एमेल ड्रेस इंटर कर दीजे ताकि जो भी नूटिफिकेशन हो आपके एमेल ड्रेस पर आती रहे ठीक है अब इंटर किये अब यूजर नेम जो आप वेबसाइट को वर्टपेस के होमपेस से लॉग इन करें गो यूजर नेम अभी टेम्परेरी में लिख रहा हूं बागी में डेलीट कर दूंक तो यूजर नेम सुनील पर टेल टूपर रहे गया आप लॉग इन पास्वड बना लिखते हैं यहां पर अभी यहां पर आएगा क्योंकि SSL सार्टिफिकर तब रजिस्टर होगा जब हमारा IP अड्रस सभी जगस सो होने लग जाएगा तभी मैं यस करता हूं बाकि आप इर देख लिजेगा कि उस तरह के यह रहा होते हैं आप इमेल अटर कर देते हैं फिर स कि शेयर ना किया जाएगा देख सकते हैं यहां पर अने वल्ट डेजिस्ट्रा रहां विद्धा एम सर्वर ठीक है मतलब कि क्या बोलते हैं वह आई-पेटेस सो नहीं हो सेलेक्ट नहीं होगा सबीजागा इसे लिए तो आप वर्डप्रेस की लोग इं कर लेते हैं कंप्यूट के सको एक्सिट करके लोज कर देते हैं आज है झाल झाल